नमस्कार students, welcome to S2 classes। Students, हम लोग Admission of a Partner का चैप्टर कर रहे थे। उस चैप्टर के अंदर हमने कुछ टॉपिक्स से रिलेटेड स्टडी करी थी, जैसे कि change in profit sharing ratio, valuation and accounting of goodwill और revaluation and reassessment of assets and liabilities. आज हम उसके आगे एक टॉपिक है जिसका नाम है adjustment of deferred revenue expenditure and accounting of reserves accumulated profits and losses. ये दो टॉपिक एक साथ है, भले ये फोर्थ नंबर और फिफ्थ नंबर दिया हुआ है, लेकिन ये इनकी गुटबंदी बनी हुई है, इनकी एक टीम बनी हुई है और ये दोनों टॉपिक टीम में ही चलते हैं। देखो भाई साहब, adjustment of deferred revenue expenditure क्या होता है? पुराने साल के कुछ ऐसे खर्चे जो हमने थे तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स का मतलब होता है ऐसे एक्सपेंडिचर जो शॉर्ट टर्म के लिए किए जाते हैं, जिनका बेनिफिट कम टाइम के लिए मिलता है, जैसे कि सैलरी हो गई, वेजेस हो गया, रेंट हो गया, ये चीजें ऐसी हैं, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हैं, रेवेन्यू एक्सपेंसेस हैं, ठीक है। अब क्या हुआ कि ऐसे एक्सपेंसेस पे कर दिए जो कि थे तो रेवेन्यू टाइप के, लेकिन उनको हमने एक साल, डेढ़ साल, दो साल तक का पेमेंट कर दिया, जिनका बेनिफिट हमको लॉन्ग टर्म तक मिलना पड़-, मिलना है। मतलब है वो एक्सपेंसेस शॉर्ट टाइम के, बेनिफिट उनका लॉन्ग टर्म तक मिलेगा। जैसे कि एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस क्या होता है? दुनिया में इंसान कुछ पैसे खर्च करता है, दो महीने तीन महीने एक साथ पेमेंट करता है और उनका जो बेनिफिट है वो अपन को लंबे टाइम तक मिलता है और कई सालों तक उसका फायदा होता रहता है। तो ऐसे एक्सपेंसेस जो है वो Deferred Revenue Expenditure का सबसे बेस्ट एग्जांपल है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस, ठीक है। ये अपनी असेट्स होती है। क्या होती है? अपनी असेट्स होती है। अब जब कोई भी पार्टनर नया फर्म के अंदर एडमिट होता है तो पुराने जितने भी रिजर्व्स हैं, जितने भी P एंड एल है, जितने भी प्रॉफिट्स हैं, जितने भी लॉसेज हैं, जितने भी एक्सपेंडिचर्स हैं, रेवेन्यू, Deferred Revenue Expenditure, उन सबको खत्म किया जाता है, उन सबको राइट ऑफ किया जाता है। तो Deferred Revenue Expenditure हमारी असेट्स है, उनका डेबिट बैलेंस होता है। और मैंने बताया अगर किसी भी चीज को खत्म करना हो तो उसको हम रिवर्स करते हैं, उल्टा कर देते हैं। तो जैसे Deferred Revenue Expenditure assets होती है, इनको खत्म करने के लिए क्या करेंगे, उल्टा करेंगे, मतलब क्रेडिट कर देंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगी, इसकी एंट्री होती है old partners capital account debit to deferred revenue expenditure.
ठीक है, ये तो थी ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट होता है, हमेशा ध्यान रखना ये चीज। फिर नेक्स्ट टॉपिक है reserves and accumulated profits and losses. इनका भी मतलब ऐसा ही है, जो भी रिजर्व्स होते हैं वो उनका हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, क्योंकि सारे रिजर्व्स हमारी लाइबिलिटीज होती हैं। और पी एंड एल दोनों साइड जाता है, मतलब लाइबिलिटी साइड पे भी जाता है, असेट साइड पे भी जाता है। अगर P and L liability side पे लिखा हुआ है इसका मतलब वो प्रॉफिट है, और अगर P and L asset side पे लिखा हुआ है इसका मतलब वो लॉस है। अब जो प्रॉफिट यानी पी एंड एल का अगर क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ है और या फिर रिजर्व्स और सरप्लसेस दिए हुए हैं तो उनको खत्म करने के लिए हम लोग उनको उल्टा करेंगे, तो लाइबिलिटी को उल्टा करेंगे मतलब क्रेडिट को उल्टा करेंगे तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, तो इसकी एंट्री हो जाएगी P and L account debit, general reserve account debit, workman compensation reserve account debit, investment fluctuation reserve account debit to old partners capital. ध्यान रखना ये चीज, सबको खत्म ओल्ड partners में करते हैं, ओल्ड रेशो में खत्म करते हैं, तो इसके अंदर भी हम लोग ओल्ड partners ओल्ड रेशो में दोनों की डिफरेंस समझो। जैसे Deferred Revenue Expenditure है उसकी एंट्री हुई ओल्ड partners to expenditure क्योंकि वो असेट्स है, इसकी ये लाइबिलिटीज है, इसलिए इनको डेबिट करके खत्म करेंगे तो सारी reserves account debit to old partners capital. ठीक है, अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। अगर by chance P and L का डेबिट बैलेंस दिया हुआ है, पी एंड एल का अगर डेबिट बैलेंस दिया हुआ है, खत्म करने के लिए क्या करेंगे, उल्टा करेंगे मतलब क्रेडिट कर देंगे, तो एंट्री हो जाएगी old partners capital account debit to P and L. अब इसका क्वेश्चन करते हैं, जैसे illustration नंबर 41 दिया हुआ है, illustration नंबर 41 को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो क्या दिया हुआ है इस क्वेश्चन के अंदर, A and B are partner in a firm sharing profit and losses in the ratio five ratio three. दो पार्टनर है ए और बी जिनका ओल्ड रेशो दिया हुआ है हमारे को five upon eight ratio three upon eight. C was admitted for one third share in the profit. C को एडमिट कराया और सी का न्यू रेशो जो है वो वन अपॉन थ्री है। On the date of C's admission the balance sheet of A and B showed a general reserve. Balance sheet में हमारे को एक तो जनरल रिजर्व दिया हुआ है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का and a balance of twenty thousand in the P and L account on the asset side. मतलब पी एंड एल का डेबिट बैलेंस दिया हुआ है हमारे को असेट साइड पे, मतलब डेबिट बैलेंस दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। अब इनको हमको राइट ऑफ करना है। सबसे पहले जनरल रिजर्व को राइट ऑफ करेंगे तो जनरल रिजर्व हमारी क्या होती है, लाइबिलिटीज होती है, क्रेडिट बैलेंस होता है, इसको खत्म करने के लिए डेबिट करेंगे तो एंट्री हो जाएगी general reserve account debit to old partners capital. तो ओल्ड पार्टनर कौन है, टू ए टू बी। अब जनरल रिजर्व था कितने का, सिक्सटी थाउजेंड का था, इसको हम ओल्ड रेशो में मतलब फाइव रेशो थ्री में राइट ऑफ करेंगे तो thirty seven thousand five hundred and twenty two thousand five hundred general reserve को राइट ऑफ कर देंगे। फिर है पी एंड एल का डेबिट बैलेंस दिया हुआ है, तो पी एंड एल का डेबिट बैलेंस दिया हुआ है तो उसको खत्म करने के लिए क्रेडिट करेंगे तो old partners capital account debit to P and L, तो A's capital account debit, B's capital account debit to P and L.
अब कितना ट्वेंटी थाउजेंड बैलेंस है, इसको भी हम ओल्ड रेशो में खत्म करेंगे, मतलब फाइव रेशो थ्री में खत्म करेंगे, तो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड और सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से इसको खत्म कर देंगे। दोनों की राइट ऑफ करने की ये एंट्री होगी। नेक्स्ट अब है हमारे पास टॉपिक है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। देखो भाई साहब, अब इस चैप्टर के अंदर workman compensation reserve, investment fluctuation reserve और जितने भी रिजर्व्स हैं इनको जल्दी जल्दी निपटाया, मतलब एक एक क्वेश्चन दो दो क्वेश्चन में इनको निपटा दिया। क्यों निपटा दिया? क्योंकि इसी टॉपिक की स्टडी हमने change in profit sharing ratio वाला चैप्टर जो प्रीवियस चैप्टर है उसके अंदर करी, और उसके अंदर हर एक क्वेश्चन डीप के डीप में दिया हुआ था। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन थे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन थे, लेकिन इस वाले चैप्टर के अंदर इसको शॉर्ट कर दिया। क्यों शॉर्ट कर दिया? क्योंकि भाई साहब एक बार पहले सीख के आए हो, अब उसी चीज को आप वापस सीख रहे हो तो थोड़ा जल्दी से सीख लो, रिवीजन ही तो करनी है आपको। तो अच्छा यही है, मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप हमारे वीडियोस देखते हो, जब भी आप स्टडी करते हो, तो आप अपना बेस, अपनी फाउंडेशन स्ट्रांग करो। जैसे कि अगर आप एडमिशन वाला चैप्टर कर रहे हो तो पहले आपको पार्टनरशिप फंडामेंटल वाला चैप्टर, गुडविल वाला चैप्टर और change in profit sharing ratio वाला चैप्टर अच्छे से आना चाहिए। अगर आपको वो चैप्टर्स अच्छे से आते हैं तो ये बहुत अच्छे से आएगा, मतलब कुछ सोचना नहीं है, कुछ समझना नहीं है, बहुत ईजी लगेगा, अपने आप ही आपके इसके आंसर्स आते रहेंगे। ठीक है, तो अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व क्या होता है? जैसे कि अगर कोई बड़ी सी फर्म है, उसके अंदर फैक्ट्रीज है या कोई मजदूर लोग काम करते हैं, वर्कमैन्स रखे हुए हैं वहां पे बहुत सारे। अब कई लोग एक साथ काम करते हैं, मशीनरीज होती हैं, तो कुछ ना कुछ इंसिडेंट कभी ना कभी हो ही जाता है, है ना। किसी के हाथ पे खरोच लग जाती है, किसी की दिक्कत हो जाती है, किसी की तबीयत खराब हो जाती है, गैस लीक हो जाती है, कुछ भी होता है। तो फिर उनकी जो भी इंसिडेंट हुआ उस इंसिडेंट को कवर करना जो है वो कंपनी की, फर्म की, फैक्ट्री की जिम्मेदारी होती है। तो उस इंसिडेंट को कवर जो है वो ओनर करेगा, मदद करेगा उसकी, हॉस्पिटल ले जाएगा, इलाज करवाएगा उसका, तो इलाज करवाएगा, अब अपने जेब से पैसे देगा। तो इससे अच्छा ये लोग क्या करते हैं कि जैसे ही एम्प्लॉयज को अपॉइंट करते हैं, जैसे ही वो फैक्ट्री स्टार्ट करते हैं, तो ये अपना एक रिजर्व बना के रखते हैं। उस रिजर्व का नाम है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। मतलब उसमें थोड़े से पैसे इकट्ठे करके रखते हैं कि by चांस हमारी फैक्ट्री के अंदर कोई भी इंसिडेंट हो जाता है, कुछ भी बड़ा मसला हो जाता है, तो उसका जो निपटारा है वो हम इस रिजर्व में से करके और उसको कंपनसेशन देंगे। जो भी हमारा वर्कमैन है, जिसकी भी तबीयत खराब हुई है या जिसका भी कोई इंसिडेंट हुआ है, उसको हम हमारी तरफ से कंपनसेशन देंगे। तो इसके अंदर क्या होता है कि रिजर्व के अंदर पैसे इकट्ठे पड़े हैं। अब जब नया पार्टनर आया, तो जब भी कोई नया पार्टनर आता है ना, छोटे बच्चे होते हैं ना, जैसे पांच जने मैगी खा रहे हैं साथ में, ठीक है, अब मैगी खा रहे हैं तो क्या हुआ, एकदम से एक कजिन आ गया, कजिन आया, पता पड़ा ये भी मैगी पे टूट पड़ेगा, तो जल्दी जल्दी खाना चालू करते हैं, अरे खा के खत्म करो, उसको नहीं देना पड़े, ठीक है। बर्गर खा रहे हैं, बर्गर खाते खाते जैसे ही दिखता है ना तो पूरा मुंह में ठूस देते हैं, क्यों? क्योंकि इसको नहीं खिलाना है। तो ऐसे ही पार्टनरशिप के अंदर होता है, इतने बड़े लोग हो गए हैं लेकिन फिर भी आदत नहीं छूटती है। क्या करें, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व बना के रखा हमने।
अब रिजर्व बना के रखा तो हम लोग जैसे ही नया पार्टनर एडमिट हुआ तो हमने बोला यार इस रिजर्व में पैसे पड़े हैं, ये आएगा, इसकी भी नजरें उसके ऊपर जाएंगी, तो ऐसा करते हैं अपन का रिजर्व को खत्म कर देते हैं, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व को खत्म कर देते हैं। तो उसको रिजर्व को ये लोग क्या करते हैं, पुराने partners खा जाते हैं। अब खा जाते हैं तो ऐसे थोड़ी ना खा सकते हैं, by चांस उस रिजर्व में से कोई क्लेम हुआ हो, किसी वर्कमैन की तबीयत खराब हुई हो, कोई इंसिडेंट हुआ हो, तो उसका इलाज भी तो उसी रिजर्व में से होगा। तो इसमें क्या होता है कि दो तरीके की मेन कंडीशंस होती हैं कि when there is no claim, कोई भी क्लेम नहीं है, अगर कोई भी क्लेम नहीं है तो पूरा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का पैसा कौन उठा लेंगे, ओल्ड partners उठा के ले जाएंगे। सेकंड कंडीशन क्या होती है कि when there is claim against workman compensation reserve, कि भाई जो हमारा रिजर्व बना हुआ है उसके लिए क्लेम आया, किसी की तबीयत खराब हो गई, अब उसमें से निकालो पैसे। सबसे पहले हम लोग वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में से निकालते हैं। जैसे सपोज रिजर्व बना हुआ है दस हजार रुपए का, अब क्लेम हुआ पांच हजार रुपए का, तो हम लोग क्या करेंगे, दस हजार में से पांच हजार रुपए तो क्लेम के दे देंगे, बाकी रिजर्व के अंदर कितना बचा, पांच हजार रुपए बचा, वो पांच हजार ओल्ड partners ले लेते हैं। ठीक है, अब इसमें ऐसा भी कंडीशन आ सकती है कि जितने का क्लेम रिजर्व बना हुआ है उतने का ओवरऑल क्लेम आ जाए। जैसे सपोज दस हजार रिजर्व में पड़े और क्लेम भी दस हजार हो जाए, तो पूरा का पूरा रिजर्व से पैसा उठ के क्लेम में चला जाता है, partners को कुछ नहीं मिलता। ठीक है, और ऐसा भी तो हो सकता है कि जितना रिजर्व में पैसा पड़ा हुआ है उससे ज्यादा क्लेम हो जाए, दस हजार रुपए रिजर्व के अंदर रख रखे हैं और क्लेम हो जाए पंद्रह हजार रुपए, तो फिर क्या करना पड़ेगा, दस हजार रुपए तो पहले आप रिजर्व में से दोगे, बाकी पांच हजार रुपए जो है वो आप रिवैल्यूएशन अकाउंट से उठा के दे दोगे। ठीक है, तो ये अलग-अलग कंडीशंस है, ये सारे केसेस हम लोग पहले वाले चैप्टर के अंदर भी स्टडी कर चुके हैं। एक बार वापस से समझो, अगर कोई क्लेम नहीं होता है तो पूरा का पूरा पैसा पार्टनर ले जाते हैं, तो उसकी एंट्री होती है workman compensation reserve account debit to old partners capital. दूसरा केस है when claim for workman compensation exist, अगर वर्कमैन कंपनसेशन का क्लेम एग्जिस्ट करता है तो कितना करता है, when claim amount is less than the workman compensation reserve, कि जितना भी रिजर्व बना के रखा है उससे कम अगर क्लेम हो रहा है तो क्या करेंगे, तो सपोज रिजर्व बना के रखा है दस हजार रुपए का, क्लेम हुआ पांच हजार रुपए का, तो बाकी पांच हजार रुपए जो बचे हुए हैं वो ओल्ड partners ओल्ड रेशो में ले लेंगे, तो उसकी एंट्री होगी workman compensation reserve to claim for workman compensation या workman compensation claim to old partners capital. ये ओल्ड रेशो में सारी चीजें ओल्ड रेशो में खत्म होंगी, ये बात ध्यान रखना। फिर उसके बाद है when claim amount is equal to the amount of workman compensation reserve, जितने में जितने का रिजर्व बना हुआ है पूरा का पूरा क्लेम हो जाए तो ओल्ड partners को कुछ मिलेगा नहीं, तो पूरा का पूरा रिजर्व का पैसा जो है वो क्लेम में चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट केस एक और है कि ज्यादा क्लेम हो जाए, सपोज दस हजार रुपए रिजर्व के अंदर पड़े और पंद्रह हजार का क्लेम हो जाए, तो हमको रिजर्व से दस हजार रुपए निकालने पड़ेंगे, पांच हजार रुपए हम लोग रिवैल्यूएशन से निकालेंगे, क्लेम पंद्रह हजार का टोटल पास कर देंगे। ठीक है, दस हजार रुपए रिजर्व से निकाले, पांच हजार रुपए रिवैल्यूएशन से निकाले, क्लेम पूरा पंद्रह हजार का दे दिया। अब रिवैल्यूएशन करने से जो लॉस हुआ उसको कौन साइन करेंगे? ओल्ड पार्टनर साइन करेंगे। तो भाई साहब ये रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट जो है उसको हम ओल्ड partners ओल्ड रेशो से राइट ऑफ करेंगे, तो इसकी एंट्री हो जाएगी old partners capital account debit to revaluation. ठीक है, अब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन करते हैं। illustration नंबर 42 दिया हुआ है, treatment of workman compensation reserve. इसके अंदर ए बी सी तीन पार्टनर है, तीनों का ओल्ड रेशो दिया हुआ है 4 3 2। यहाँ पे लिख देते हैं ए बी सी तीन पार्टनर है, तीनों का ओल्ड रेशो दिया हुआ है four upon ten, nine, three upon nine and two upon nine. They admitted D as a partner, D को एडमिट कराया, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है। बैलेंस शीट के अंदर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पड़ा है 90,000 रुपीज का। बैलेंस शीट में वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है हमारे पास 90,000 रुपए का। अब सबसे पहला केस, केस 1 क्या दिया हुआ है, if there is no other information. ध्यान से समझो, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं होती है इसका मतलब है वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम है ही नहीं, इसमें कोई भी क्लेम पास नहीं हुआ। तो जो भी रिजर्व का पैसा है वो पूरा का पूरा हम ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो केस 1 के अंदर पहली एंट्री हो जाएगी workman compensation reserve account debit to old partners capital. तो ओल्ड पार्टनर कौन है, ए बी सी तीनों है। अब रिजर्व में कितना पैसा है, 90,000 रुपए है, तो 90,000 ए बी सी में 4 3 2 में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब 40,000, 30,000 और 20,000 रुपए ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ठीक है, ये तो था केस 1। अब केस 2 के अंदर क्या बोल रहा है, if a claim on account of workman compensation is estimated at 45,000, reserve बना हुआ है 90,000 रुपए का और क्लेम हो रहा है 45,000 का, मतलब 90,000 में से 45,000 के तो क्लेम दे देंगे, तो बाकी कितना बचेगा, बाकी बचेगा 45,000 रुपीज, वो ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो केस 2 के अंदर क्या होगा कि क्लेम रिजर्व तो हमारे पास सेम उतना ही अमाउंट का है, तो रिजर्व पूरा 90,000 का है, उसमें वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम कितना हो गया, 45,000 का हो गया। अब 90,000 में से 45,000 का क्लेम हो गया, तो बाकी कितना बचा, 45,000, वो ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब two A to B to C में ओल्ड रेशो में 4 3 2 में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब 20,000 रुपए, 15,000 रुपए और 10,000 रुपए तीनों partners को मिल जाएंगे। ठीक है, ये तो केस 2 हो गया। अब केस 3 के अंदर क्या है, if a claim on account of workman compensation is estimated 99,000, अब क्लेम कितना हो रहा है, 99,000 हो रहा है, रिजर्व कितने का बना के रखा है हमने, रिजर्व बना के रखा है 90,000 का और क्लेम हो रहा है 99,000 का, मतलब पैसे इकट्ठे 90,000 कर रखे हैं और खर्चा 99,000 का हो गया, 9,000 रुपए का एक्स्ट्रा खर्चा हो गया। तो जब भी एक्स्ट्रा खर्चा होता है या लॉस होता है या कोई हमारे को दिक्कत आती है, एक्सपेंसेस होता है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट से उठा लेते हैं। तो केस 3 के अंदर क्या होगा कि जैसे हमारे पास वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में पड़ा है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज और टू वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम कितना पास करना है, नाइन्टी नाइन थाउजेंड पास करना है। अब नौ हजार रुपए एक्स्ट्रा कहां से आएंगे, तो नौ हजार रुपए एक्स्ट्रा हम लोग रिवैल्यूएशन अकाउंट से निकालेंगे। तो एंट्री करेंगे revaluation account debit nine thousand rupees revaluation account से उठा लेंगे, तो total ninety nine thousand rupees claim pass हो जाएगा। अब ये जो रिवैल्यूएशन का लॉस आया है उसको अपन ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो इसकी एक और एंट्री हो जाएगी। क्या एंट्री होगी, रिवैल्यूएशन को अभी हमने डेबिट किया, अब ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में खत्म करने के लिए रिवैल्यूएशन को क्रेडिट करेंगे, तो एंट्री करेंगे टू रिवैल्यूएशन। अब अमाउंट है नाइन थाउजेंड रुपीज, उसको ओल्ड partners में मतलब A account debit, B account debit, C account debit करेंगे। अब नाइन थाउजेंड को ए बी सी में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कौन से रेशो में, four ratio three ratio two में, मतलब four thousand, three thousand, two thousand rupees. ये रिवैल्यूएशन के लॉस को खत्म करने की एंट्री हो जाएगी। A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation. अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, टॉपिक का नाम है investment fluctuation reserve. Investment fluctuation reserve के बारे में भी हमने पुराने चैप्टर के अंदर स्टडी करी थी, एक बार वापस से देखते हैं। देखो, हम लोग कभी इन्वेस्टमेंट करते हैं, किसी कंपनी के शेयर खरीदते हैं या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो एक रिस्क बनी रहती है कि हमारा इन्वेस्टमेंट जो करा हुआ है ऐसे नहीं उसकी वैल्यू डाउन हो जाए। कोई गोल्ड खरीद के रखता है तो यही सोचता है कि यार ऐसे नहीं गोल्ड की वैल्यू डाउन हो जाए। शेयर खरीदता है तो शेयर का डर लगता है कि शेयर की वैल्यू डाउन नहीं हो जाए। जहां पर भी हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे को रिस्क रहती है कि कहीं उस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डाउन ना हो जाए। तो इस वैल्यू की जो कमी आती है उसको रिस्क को कवर करने के लिए हम लोग क्या बनाते हैं, एक इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व बनाते हैं कि अगर कोई भी फ्लक्चुएशन होता है या कोई भी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कमी आती है तो हम आईएफआर में से पैसा निकालकर इन्वेस्टमेंट में डाल देंगे, ताकि हमारी जो भी कमी आए तो उसका डायरेक्टली हमारे प्रॉफिट पर इफेक्ट नहीं आए। अब क्या है, आईएफआर हमने बना के रखा है, पुराना कई सालों से बना के रखा है। अब कोई पार्टनर नया एडमिट हो रहा है तो जैसे ही कोई पार्टनर नया एडमिट होता है तो हम आईएफआर को सोचते हैं कि यार इसको खत्म कर दें, पुराना आईएफआर बना हुआ है अब इसको हम खत्म कर देते हैं। तो उस आईएफआर को हम ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब आईएफआर को खत्म करते टाइम तीन केसेस होते हैं। पहला तो ये कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं हुआ, जितने का इन्वेस्टमेंट था उतने का ही रह गया है, कोई भी चेंज नहीं हुआ है। तो आईएफआर का पूरा का पूरा पैसा कौन ले जाता है, ओल्ड पार्टनर ले जाते हैं। तो एंट्री होती है investment fluctuation reserve account debit to old partners capital. Second case होता है when market value of investment is less than the book value, कि भाई हमारा जब इन्वेस्टमेंट कम हो गया है, जितना भी इन्वेस्टमेंट पहले था, दो चीजें हैं देखो, एक बुक वैल्यू है, दूसरा मार्केट वैल्यू है। बुक वैल्यू का मतलब हमने जितने का इन्वेस्टमेंट खरीदा था या जितना हमारे बुक्स में शो कर रहा है वो बुक वैल्यू है, और मार्केट वैल्यू का मतलब है कि अभी के टाइम पे उसकी वैल्यू कितनी है। तो बुक वैल्यू में सपोज इन्वेस्टमेंट चालीस हजार का है और मार्केट में उसकी वैल्यू थर्टी फाइव थाउजेंड की हो गई है, मतलब इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो गई है। अब जब कम हो जाती है तो उसमें भी अलग-अलग केसेस हैं। कितनी कम हुई इन्वेस्टमेंट की वैल्यू, कम तो हो गई पता है हमारे को, लेकिन कितनी हुई? तो अभी जैसे मैंने केस बताया चालीस का पैंतीस हो गया, मतलब पांच हजार रुपए कम हुए। अब सपोज आईएफआर के अंदर दस हजार रुपए पड़े हैं और इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पांच हजार ही कम हुई है, तो वो होता है case one, fall in the value is less than IFR, कि fall in the value, value कम कितनी हुई है पांच हजार, आईएफआर में कितना पड़ा है दस हजार, तो आराम से आईएफआर से पांच हजार रुपए कवर कर लेंगे हम लोग, इन्वेस्टमेंट में डाल देंगे, फिर भी पांच हजार बच जाएंगे, तो वो पांच हजार कौन ले जाएंगे, ओल्ड partners ले जाएंगे ओल्ड रेशो में। तो इसकी एंट्री होगी IFR account debit to investment to old partners capital. दस हजार रुपए आईएफआर में पड़े थे, जबकि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पांच हजार कम हुई, बाकी पांच हजार रुपए पुराने partners खा गए। नेक्स्ट है केस, इसके अंदर सेकंड पॉइंट है fall in the value equal to the IFR, जितना आईएफआर बना हुआ है उतनी ही वैल्यू कम हो गई। मतलब सपोज आईएफआर दस हजार बना हुआ है और मेरा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डाउन भी कितनी हो गई, दस हजार रुपए हो गई, तो क्या करेंगे, तो हम लोग करेंगे पूरा दस हजार रुपए आईएफआर से निकाल के इन्वेस्टमेंट में डाल देंगे, तो उसकी एंट्री होगी IFR account debit to investment. इसमें partners को कुछ नहीं मिल पाएगा, ठीक है। थर्ड केस क्या होता है इसके अंदर, तीसरा केस ये है कि मार्केट वैल्यू कम हुई और इतनी कम हो गई कि आईएफआर में भी नहीं है उतना पैसा, मतलब आईएफआर में दस हजार रुपए पड़े और हमारी मार्केट वैल्यू बारह हजार कम हो गई। अब दो हजार रुपए ज्यादा कम हो गई, मतलब एक्स्ट्रा कम हो गई। आईएफआर से तो हम मैक्सिमम दस हजार कवर कर सकते हैं, लेकिन बारह हजार कम हो गई तो दस हजार रुपए तो आईएफआर से कवर करोगे, दो हजार रुपए आप रिवैल्यूएशन से निकालोगे, तो एंट्री हो जाएगी IFR account debit revaluation account debit to investment. IFR से दस हजार रुपए निकाले, दो हजार रुपए रिवैल्यूएशन से निकाले, टोटल बारह हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिर गई। अब जो रिवैल्यूएशन का लॉस हुआ है वो ओल्ड partners में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ओल्ड partners साइन करेंगे उसको, तो उसकी एंट्री हो जाएगी old partners capital account debit to revaluation. तो एक केस तो ये था कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू एज इट इज रही, मार्केट वैल्यू कोई भी चेंज नहीं है। दूसरा ये कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिर गई। अब तीसरा केस क्या होता है, तीसरा केस ये बोलता है इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ गई, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ गई, जरूरी थोड़ी ना हमेशा कम हो, बढ़ भी सकती है। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ जाती है तो आईएफआर से तो पैसा निकालने की जरूरत है नहीं, आईएफआर तो कमी के टाइम पे काम आता है, तो आईएफआर का पूरा का पूरा पैसा ओल्ड पार्टनर ले जाएंगे, पहला बात तो ये। दूसरी ये कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ेगी तो हमने रिवैल्यूएशन वाले टॉपिक के अंदर सीखा था कि अगर कोई भी असेट्स की वैल्यू बढ़ती है तो उसकी एंट्री होती है assets account debit to revaluation, तो इसमें एंट्री हो जाएगी investment account debit to revaluation.
अब जो रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट हुआ है वो ओल्ड पार्टनर ले जाएंगे, तो उसकी एंट्री हो जाएगी revaluation account debit to old partners capital. तो इसमें इन्वेस्टमेंट की वैल्यू जब बढ़ती है तो तीन केसेस हो जाते हैं, तीन एंट्रीज होती हैं। पहला आईएफआर खा जाएंगे पुराने पार्टनर्स, दूसरा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाएंगे, और तीसरा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाने पे जो प्रॉफिट होगा उसको अपन ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे हैं, illustration नंबर 43, बहुत अच्छा illustration है, ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है। Treatment of investment fluctuation reserve, ABC तीन पार्टनर है, तीनों का ओल्ड रेशो दिया है 4 3 2, यहाँ पे लिख देते हैं four upon nine, three upon nine और टू अपॉन नाइन इनका ओल्ड रेशो दिया हुआ है। डिसाइडेड टू डी को एडमिट कराया इन्होंने, कोई दिक्कत नहीं है। आईएफआर में कितना पड़ा है, अठारह हजार रुपये पड़ा है। आईएफआर के अंदर कितना पड़ा है, अठारह हजार रुपए पड़े। और इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू कितनी है, दो लाख रुपए, ठीक है। मतलब अभी हमारी बुक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कितने का अवेलेबल है, दो लाख रुपए का अवेलेबल है। अब इसमें केसेस पढ़ रहे हैं। सबसे पहला case one, there is no information. पहली बात तो ये कि कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है, इन्वेस्टमेंट कितने का अब प्रेजेंट वैल्यू है उसका कुछ अता पता ही नहीं है। तो अगर कुछ अता पता नहीं होता है तो हम ये देखते हैं कि जितनी हमारी इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू है हम यही मानते हैं कि अभी भी उतनी ही होगी, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं हुआ है। अगर होता तो कोई ना कोई उछल कूद के आ जाता हमारे सामने, अरे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो गई, ये हो गया वो हो गया, कुछ रोना धोना नहीं हुआ, मतलब इन्वेस्टमेंट एज इट इज पड़ा है। अगर एज इट इज पड़ा है तो आईएफआर का पैसा जो है वो ओल्ड partners ले लेंगे। तो केस वन के अंदर क्या होगा, पूरा आईएफआर का पैसा, IFR account debit, reserve liability होती है, उसका क्रेडिट बैलेंस होता है, उसको खत्म करने के लिए हम डेबिट करते हैं, तो एंट्री हो जाएगी IFR account debit to old partners capital. तो to A, to B, to C कितना है इन्वेस्टमेंट में, अठारह हजार रुपए पड़ा आईएफआर में, तो वो ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा eight thousand, six thousand and four thousand rupees, ठीक है, फोर थ्री टू में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ओल्ड रेशो में। चलो भाई अब आगे चलते हैं केस टू। केस टू में क्या लिखा हुआ है, if the market value of investment is two lakh rupees. अब इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू कितनी हो गई, दो लाख रुपए हो गई। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू थी कितनी, दो लाख रुपए, अभी भी कितनी है, दो लाख रुपए, तो कुछ चेंज हुआ ही नहीं है। तो भी आईएफआर का पैसा पूरा का पूरा उठा के किसको दे देंगे, ओल्ड partners को दे देंगे। तो केस टू के अंदर क्या है, same as case one, case one के जैसी एंट्री होगी, ठीक है भाई साहब। अब नेक्स्ट है केस थ्री। तो केस थ्री में क्या करेंगे, थर्ड केस में बोल रहा है if the market value of the investment is one lakh ninety one thousand rupees. तो बताओ मार्केट वैल्यू है वन नाइनटी वन, जबकि बुक वैल्यू हमारी इन्वेस्टमेंट की कितनी है, दो लाख रुपए। मतलब बुक्स में इन्वेस्टमेंट दो लाख रुपए का है और मार्केट में उसकी वैल्यू हो गई वन नाइनटी वन, मतलब इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिर गई। कितनी गिरी है, नौ हजार रुपए गिर गई है। तो हमने पहले से अरेंजमेंट कितना कर रखा है, अट्ठारह हजार रुपए का अरेंजमेंट कर रखा है, तो नौ हजार ही तो कम हुई है, कोई दिक्कत नहीं है, अट्ठारह हजार में से नौ हजार का अरेंजमेंट हो जाएगा, मतलब आईएफआर में से इन्वेस्टमेंट में नौ हजार रुपए चले जाएंगे, बाकी आईएफआर में नौ हजार रुपए और बच जाएंगे। तो वो जो आईएफआर के पैसे हैं वो हम ओल्ड partners में ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो केस थ्री के अंदर एंट्री होगी, सबसे पहले IFR account debit अठारह हजार रुपए है। टू इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिरी कितनी है, नौ हजार रुपए, तो बाकी नौ हजार रुपए जो बचे वो to A to B to C में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, मतलब four ratio three ratio two में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो ए में four thousand, three thousand and two thousand rupees distribute हो जाएंगे ए बी सी तीनों में। चलो भाई साहब ये भी केस थ्री भी निपट गया। केस फोर के अंदर क्या बोल रहा है, if the market value of investment is seventy three thousand rupees, investment की वैल्यू जो है वो सत्ताईस हजार रुपए कम हो गई। ध्यान रखना ये चीज कितनी कम हो गई, twenty seven thousand rupees investment की वैल्यू कम हो गई। अब हमने अरेंजमेंट कितने का कर रखा था, अठारह हजार रुपए का। अब बताओ अठारह हजार रुपए का अरेंजमेंट कर रखा है और सत्ताईस हजार रुपए वैल्यू गिर गई है, तो फिर क्या करेंगे हम लोग, जितना हमने अरेंजमेंट कर रखा है उतना तो आईएफआर से ले लेंगे, बाकी जो बचा हुआ पैसा है वो हम रिवैल्यूएशन अकाउंट से उठाएंगे। तो इसकी एंट्री यहां पे लिख देते हैं case four, IFR account debit, अठारह हजार रुपए तो आईएफआर से उठा लेंगे, रिवैल्यूएशन से उठा लेंगे नौ हजार रुपए और टोटल इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डाउन कर देंगे कितनी, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज। ठीक है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू सत्ताईस हजार रुपए पूरी गिरा दी, कोई दिक्कत नहीं है, रिवैल्यूएशन से उठा लेंगे। अब जो रिवैल्यूएशन से अगर उठाया आपने नौ हजार रुपए तो आपका लॉस हो गया, तो वो जो रिवैल्यूएशन का लॉस है वो ओल्ड partners में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो एंट्री हो जाएगी A account debit, B account debit, C account debit to revaluation, क्योंकि पहली वाली एंट्री में अगर रिवैल्यूएशन को डेबिट किया तो दूसरी वाली एंट्री में रिवैल्यूएशन को क्रेडिट करेंगे, तो टू रिवैल्यूएशन मतलब नौ हजार रुपए से, और ए बी सी तीनों लॉस को साइन करेंगे कौन से रेशो में, ओल्ड रेशो में फोर थ्री टू में। ठीक है, तो इसकी एंट्री हो जाएगी A account debit, B account debit, C account debit to revaluation. ये हो गया केस फोर। अब केस फाइव देख रहे हैं, तो केस फाइव के अंदर क्या लिखा हुआ है, if the market value of investment is two lakh eighteen thousand rupees, मतलब अठारह हजार रुपए बढ़ गई, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू अठारह हजार रुपए बढ़ गई। अब अगर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ रही है तो सबसे पहले तो हम आईएफआर का जो पैसा है वो तो हमने कमी के लिए इकट्ठा कर रखा था, अब कमी तो हो नहीं रही है, तो पूरा आईएफआर का पैसा जो है वो ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो केस फाइव के अंदर आईएफआर पहले तो ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब IFR to A to B to C eighteen thousand का बना के रखा था वो ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा eight thousand, six thousand, four thousand rupees. सबसे पहले तो हम लोग आईएफआर को खत्म करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग जो है इन्वेस्टमेंट की वैल्यू को बढ़ाएंगे। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू रिवैल्यूएशन अकाउंट से बढ़ाते हैं, तो दूसरी एंट्री जो होगी वो रिवैल्यूएशन से इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाने की होगी, तो investment account debit to revaluation. अब कितनी बढ़ानी है हमारे को, एटीन थाउजेंड रुपीज इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ानी है, तो एटीन थाउजेंड रुपीज से एंट्री कर देंगे अपन, investment account debit to revaluation eighteen thousand rupees से हमने ये एंट्री कर दी। फिर उसके बाद रिवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट हुआ वो प्रॉफिट हम लोग ओल्ड partners में ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, तो उसकी एंट्री हो जाएगी revaluation account debit to old partners A B C तीनों में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। पहले वाली एंट्री में रिवैल्यूएशन को क्रेडिट किया तो अब वाली एंट्री में रिवैल्यूएशन को डेबिट करेंगे, तो एटीन थाउजेंड से खत्म करेंगे। अब कितना होगा, ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब कि Eight thousand, six thousand and four thousand rupees amount आ जाएगा। जब भी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ती है तो उसमें तीन एंट्रीज होंगी, पहला आईएफआर खत्म करने की, दूसरा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाने की, और तीसरा बढ़ाने पर जो प्रॉफिट होगा उसको खत्म करने की। अब नेक्स्ट टॉपिक है accounting treatment of reserves, accumulated profits and losses by an adjustment entry. देखो अभी तक हम लोग जो है adjustment एंट्री नहीं कर रहे, अभी तो हम लोग राइट ऑफ कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, उसको कुछ ना कुछ कर रहे हैं। लेकिन adjustment एंट्री क्या होती है, उन एंट्रीज को यूज नहीं करके, मतलब हम लोग वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का नाम यूज नहीं करें, आईएफआर को नाम यूज नहीं करें, P&L का नाम यूज नहीं करें, Deferred Revenue Expenditure का नाम यूज नहीं करें, हम लोग आपस में ही partners की कैपिटल अकाउंट के बेस पे adjustment करके और इसको खत्म करें, इस मैटर को सॉल्व करें। तो जब भी ये हमारे को ट्रीटमेंट करना हो तो आपको देखना है, देखो सारी चीजें जितनी भी रिजर्व्स हैं, जो भी लायबिलिटी साइड पे आती है, जिनका भी क्रेडिट बैलेंस होता है, उन सबको प्लस करेंगे, उन सबको प्लस करेंगे मतलब ऐड करेंगे। तो जो भी प्रॉफिट्स है क्रेडिट साइड का, P&L का, या जो भी रिजर्व्स है उन सबको ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद आप जो भी असेट साइड पे आती है, जैसे Accumulated Losses हो गए, जो P&L का क्रेडिट डेबिट बैलेंस दिया होता है वो, या फिर Deferred Revenue Expenditure, ये जो चीजें हैं जो भी असेट साइड पे आती है उनको हम माइनस कर देंगे, लायबिलिटी वालों को प्लस करेंगे, जिन जिन का क्रेडिट बैलेंस होता है उन सबको प्लस करेंगे, जिन जिन का डेबिट बैलेंस होता है उन सबको माइनस करेंगे, और सिर्फ क्या करना है, गेनर टू सेक्रीफाइजर एंट्री करनी है और कुछ भी नहीं करना है। बस ज्यादा घुसो मत इसके अंदर, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब हम illustration नंबर 44 कर रहे हैं। illustration नंबर 44 में क्या लिखा हुआ है, P Q R were partner in a firm sharing profit in 631। तीन partners हैं पी क्यू आर और तीनों का ओल्ड रेशो दिया हुआ है six upon ten, three upon ten और वन अपॉन टेन, तीनों का ओल्ड रेशो दिया हुआ है। They admitted S into the partnership with effect from 1 April 2020। इन्होंने एस को एडमिट कराया। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या हो गया उससे, three upon ten, three upon ten और थ्री अपॉन टेन और वन अपॉन टेन हो गया। They also decided to record the effect of the following without affecting their books. जब भी ऐसा लिखा हो ना, without affecting their books value passing the adjustment entry, जब भी ऐसी लाइन लिखी हो इसका मतलब हमारे को एक ही एंट्री करनी है, वो है गेनर टू सेक्रीफाइजर। अब मैंने आपको क्या बताया कि जितने भी रिजर्व्स हैं उन सबको ऐड करेंगे जिनका क्रेडिट बैलेंस होता है, जो लाइबिलिटीज होती है, और जो असेट्स होती है जिनका डेबिट बैलेंस है, Deferred Revenue Expenditure है या P&L का डेबिट बैलेंस है, उनको हम माइनस करेंगे। अगर पॉजिटिव में आंसर आता है तो, तो गेनर टू सेक्रीफाइजर एंट्री हो जाएगी, और अगर नेगेटिव में आंसर आता है तो सेक्रीफाइजर टू गेनर एंट्री हो जाएगी। अब इसको करते हैं। देखो सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे जनरल रिजर्व दिया हुआ है जिसका क्रेडिट बैलेंस होता है, मतलब उसको प्लस करेंगे, तो प्लस कर दो वन लाख एटी थाउजेंड को, कॉन्टीजेंसी रिजर्व दिया हुआ है, इसको भी क्रेडिट करते हैं, इसका भी, इसको भी ऐड करेंगे तो थर्टी थाउजेंड रुपीज ये ऐड कर दो। पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ है, इसको भी प्लस करते हैं तो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज लिख दो। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस, इसको हम डेबिट करते हैं, इसलिए इसको माइनस करेंगे तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज को माइनस करेंगे। अब प्लस प्लस वालों को ऐड कर दोगे तो थ्री लाख रुपीज टोटल है, उसमें से माइनस कर दो one lakh twenty thousand rupees तो वन लाख एटी थाउजेंड रुपीज जो है वो नेट इफेक्ट आ जाएगा। मतलब हमको जो गेनर टू सेक्रीफाइजर एंट्री करनी है वो कितने अमाउंट से करनी है, वन लाख एटी थाउजेंड रुपीज के अमाउंट से करनी है। ठीक है, अब आपको क्या करना है इसके अंदर गेनर टू सेक्रीफाइजर मतलब गेन रेशो और सेक्रीफाइस रेशो निकालना है। तो आप सेक्रीफाइस रेशो का फॉर्मूला लगाओगे, old ratio minus new ratio. सबसे पहले अपन पी का फॉर्मूला लगाते हैं, तो पी है six upon ten minus three upon ten, तो थ्री अपॉन टेन जो है पी का सेक्रीफाइसिंग रेशो आ गया। क्यू का sacrificing ratio three upon ten minus three upon ten करेंगे तो जीरो आ जाएगा, तो क्यू ना गेन कर रहा है ना सेक्रीफाइस कर रहा है। आर का ओल्ड रेशो है one upon ten, new ratio है थ्री अपॉन टेन, मतलब आर का माइनस में फिगर आ रहा है टू अपॉन टेन, जिसका भी माइनस में फिगर आता है मतलब वो गेन कर रहा है। और एस तो वैसे ही नया पार्टनर है तो उसका ओल्ड रेशो तो कुछ है ही नहीं, तो उसका भी माइनस वन अपॉन टेन जो है वो गेन रेशो है। तो इसमें गेनर कौन है, आर और एस, और सेक्रीफाइजर कौन है, पी। तो हम एंट्री करेंगे R's capital account debit, S capital account debit to P. ठीक है, अब अमाउंट कितना आएगा, वन लाख एटी थाउजेंड का थ्री अपॉन टेंथ पार्ट। ठीक है, तो वन लाख एटी थाउजेंड का थ्री अपॉन टेन करेंगे तो फिफ्टी फोर थाउजेंड। इसमें टू अपॉन टेन करोगे और इसमें वन अपॉन टेन करोगे तो टू अपॉन टेन करेंगे तो थर्टी सिक्स थाउजेंड आ जाएगा, वन अपॉन टेन करेंगे तो एटीन थाउजेंड आ जाएगा। तो इसकी एंट्री हो जाएगी R's capital account debit, S capital account debit to P. P में अमाउंट आएगा वन लाख एटी थाउजेंड का थ्री अपॉन टेन पार्ट, आर में अमाउंट आएगा वन लाख एटी थाउजेंड का टू अपॉन टेन पार्ट और एस में आएगा वन लाख एटी थाउजेंड का वन अपॉन टेंथ पार्ट। ठीक है, ये गेनर टू सेक्रीफाइजर एंट्री करते ही adjustment हो जाएगा, बिना हमको अलग-अलग किसी को कुछ नहीं करना। पैसे हमको क्या करना पड़ता है, general reserve to old partners capital, contingency reserve account debit to old partners capital, P and L account debit to old partners capital, old partners capital to advertisement suspense, इतनी सारी एंट्रीज करनी पड़ती है। तो हम लोग adjustment एंट्री के थ्रू एक ही एंट्री में गेनर टू सेक्रीफाइजर करके और इस सबको क्लियर कर सकते हैं। अब हम आगे के क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वाले वीडियोस के अंदर देखेंगे। वेट करो, इंतजार करो। Thank you for watching.